Hello and welcome to the fourth episode of Hot Takes. यार हॉट टेक्स वाली वीडियो करने में मजे आ जाते हैं क्योंकि यार आप कमेंट्स इतने अच्छे करते हो। बट हाँ, स्टार्ट से पहले ये वाली वीडियो लिंक मैंने कमेंट सेक्शन में पिन कर दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है। आपके लिए एक स्पेशल गिफ्ट है इस वीडियो में। पिछली बार भी बोला था, शायद आप में से कईयों को मिली भी नहीं, तो आपको इस वीडियो को देखना है, इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना, ठीक है। एक बार मतलब पूरी वीडियो एक बार चेक कर लेना, आपके लिए एक रिवॉर्ड है। और जो पहले सौ लोग देखेंगे उनको तो डेफिनेटली वो चीज मिल जाएगी, ठीक है। wwe से रिलेटेड है, काफी अच्छा सरप्राइज है, मिल जाता है तो अच्छी बात है, आपका हो जाएगा, नहीं मिलता तो कोई बात नहीं, दूसरों का हो जाएगा, बट जाना जरूर, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं यार हॉट टेक्स से, जिसमें पहले अभिजीत का है और इन्होंने कहा है कि गुंथर का जो आईसी टाइटल रेन है वो ओवररेटेड है। अभिजीत भाई मुझे आपसे डिसएग्री करना पड़ेगा क्योंकि मुझे लगता है कि गुंथर का जो टाइटल रेन है वो परफेक्टली रेटेड है, ना वो अंडररेटेड है ना वो ओवररेटेड है। ऐसा भी नहीं कि उनको बहुत ही ज्यादा लाइमलाइट मिल जाती है, पर ऐसा भी नहीं कि उन्हें बहुत ही कम लाइमलाइट में रखा जाता है। जितना उन्हें मिलना चाहिए उतना उन्हें मिल रहा है, टू से द लीस्ट जितना वो डिजर्व करते हैं उतना। नाउ नेक्स्ट हॉट टेक है यश का और इन्होंने कहा है कि roman reigns फार बेटर है जॉन सीना से हर एक एस्पेक्ट में, बस उनकी माइक स्किल जॉन सीना जैसी नहीं है। तो यश भाई I completely disagree with you, क्योंकि roman reigns जितने भी अच्छे हो जाएं, जॉन सीना तो फिर जॉन सीना ही है। उनकी मेक अ विश से लेके उनकी स्टोरी टेलिंग से लेके, अब ऐसा नहीं है कि roman reigns की अच्छी नहीं है, पर यार जॉन सीना का लेवल मैच करना भी काफी मुश्किल टास्क है। हाँ, roman reigns ने पहले से काफी इंप्रूव कर लिया अपनी माइक स्किल्स में भी, अपनी रेसलिंग स्किल्स में भी, अपनी स्टोरी टेलिंग में भी, अपनी कैरेक्टर इंप्रूवमेंट भी काफी ज्यादा की है। ऐसा बोल सकता हूं मैं कि शायद वो अब जॉन सीना के लेवल पे आ चुके हैं ऑलमोस्ट, बट जॉन सीना से भी बेटर है ये तो मैं नहीं मानता। सो now next hot take है क्रिक एडिट्स का और इन्होंने कहा है कि Jey Uso will dethrone Roman Reigns. Sir हमें पता ही भाई summerslam में मैच होने वाला है, but I disagree with you bro, क्योंकि मैं पहले भी इस बारे में शायद बात कर चुका हूं। jey uso परफेक्ट चॉइस नहीं है डीथ्रोन करने के लिए roman reigns को। क्या jey uso का जो पूरा आर्क था, पूरी स्टोरी थी, वो खत्म हो गई जब उन्होंने मनी इन द बैंक में roman reigns को पिन किया, ठीक है। उनके स्टोरी आर्क 2020 में शुरू हुआ था roman reigns के साथ और तब से वो चलता हुआ आ रहा था। उनका मेन गोल ये दिखाना था roman reigns को कि roman reigns अनबीटेबल नहीं है, इसे भी हराया जा सकता है, और उन्होंने उन्हें हरा दिया, पिन भी किया, बट चैंपियनशिप से उनका कोई लेना देना नहीं है, तो मुझे नहीं लगता वो डिथ्रोन करेंगे रोमन को। तो नेक्स्ट हॉट टेक है अब ओमनिगम का, और सॉरी अगर नाम की प्रोनाउंसिएशन गलत कर रहा हूं तो, और इनका कहना है कि डेमियन प्रीस्ट को money in the bank briefcase देना अच्छा डिसीजन था लोगन पॉल और एलए नाइट को देने से। तो यार I partially agree with you bro, क्योंकि अब जजमेंट डे वाली स्टोरी टेलिंग को देख के लग रहा है चलो जो डिसीजन लिया ठीक ही रहा। हाँ, मन से तो मैं चाहता था कि लोगन पॉल जीते, बट चलो कोई बात नहीं, मैं खुश हूँ, ठीक है, इसलिए मैंने पार्शियली अग्री कर लिया आपसे। नाउ नेक्स्ट हॉट टेक है राज का और इन्होंने हॉट टेक किया है कि ट्रिश स्ट्रेटस बहुत हॉट है। भाई साहब ये कौन सा हॉट टेक है, ये तो मतलब कोल्डेस्ट टेक है, ये तो ऑब्वियस ही बात है, ऑब्वियसली ट्रिश स्ट्रेटस हॉट है यार, इसमें तो कोई मतलब शक ही नहीं है। अगर आप बोलते कि ट्रिश स्ट्रेटस हॉट नहीं है तब वो फिर एक हॉट टेक होता। ऑब्वियसली बेशक वो अपनी ट्वेंटीज में हो, थर्टीज में हो, फोर्टीज में हो, फिफ्टीज में हो, Trish Stratus was hot, is hot and will remain hot forever. Now next hot take SW gaming है कि भाई मंडे नाइट रॉ हमेशा से फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन से बेटर रही है। And bro I completely 100 200 1000% disagree with you. तो खैर पर्सनली मैं फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन का फैन रहा हूँ, ठीक है, रॉ का मैं इतना फैन कभी नहीं रहा हूँ, क्योंकि जब मैंने रेसलिंग देखना शुरू किया था उस टाइम पे स्मैकडाउन बेस्ट शो था, तो शायद मैं थोड़ा बायस्ड हो रहा हूँ, बट ये बात तो पक्की रॉ हमेशा तो स्मैकडाउन से बेटर नहीं रहा है, ठीक है। चाहे आप अर्ली टू थाउजेंड देख लो, चाहे आप अभी के टाइम ही देख लो, बीच बीच में कुछ प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, लेकिन मुझे तो personally Friday night SmackDown better ही लगता है रॉ से हमेशा। अब तो उल्टा और भी ज्यादा, क्योंकि वो दो घंटे का होता है और रॉ तीन घंटे की होती है। तीन घंटे का शो कौन देखेगा यार। चलो नेक्स्ट हॉट टेक है ट्रैवल चीफ एडिट्स का कि भाई डब्ल्यू डब्ल्यू को मिड कार्ड टाइटल के ऊपर कैश इन रिमूव कर देना चाहिए। And I completely agree with you. ये क्या फालतू चीज कर दी यार, ट्रिपल एच की बुकिंग डिसीजन में ही हुआ ये चीज। विंस मैकमैहन ने तो कभी भी किसी ऐसे मिड कार्ड टाइटल पे कैश इन वगैरह नहीं करवाया, क्योंकि एमआईटीबी से मतलब जुड़ी वो सारी यादें हैं जिसपे वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप या डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियनशिप पे कैश इन हुआ है। मिड कार्ड टाइटल के पीछे कौन पड़ता है यार, वो भी कैश इन करके। तो हाँ ये गन तो रिमूव कर देना चाहिए, बिल्कुल सही बात बोली भाई आपने। चलो इससे नेक्स्ट हॉट टेक है अंशु का कि भाई रिडल पे अब कोई ध्यान नहीं देता। तो हाँ यार बात तो आपकी ठीक है। देखो यार मुझे पर्सनली रिडल में सच में इंटरेस्ट नहीं आ रहा है, पता नहीं डब्ल्यू डब्ल्यू उन पे ध्यान नहीं दे रही है। वैसे तो अभी इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप पे मैच किया था उन्होंने, बट पता नहीं वो वाइब ही नहीं आ रही जो पहले आया करती थी रिडल से। शायद उन्हें और अच्छी स्टोरी लाइन में डाले तो शायद आ भी जाए, या ऐसा हो सकता है कि रिपीटेटिव चीजें हो रही है उनके साथ, तब भी शायद ऐसा फील हो रहा है। पर ध्यान तो दे रही है मतलब डब्ल्यू डब्ल्यू ने, बस वो क्रेज नहीं आ रहा रिडल का जो रैंडी ऑर्टन के साथ था। अगर रैंडी ऑर्टन रिटर्न कर लेते अपना तो शायद वो क्रेज वापस आ जाए फिर से। और वैसे ही हमने सुना ही था, रूमर सामने आए थे कि रैंडी ऑर्टन जैसे ही रिटर्न करेंगे वो मैट रिडल के साथ अपनी स्टोरी लाइन कंटिन्यू करने वाले हैं, मतलब उनके अगेंस्ट में। तो अगर ये चीज होती तो वापस से ध्यान देने लग जाएगी डब्ल्यू डब्ल्यू, सीधी बात है। चलो इससे नेक्स्ट हॉट टेक है रॉस्टी मॉर्गन का, और इन्होंने कहा है कि कोडी रोड्स ओवर पुश्ड है। तो bro I disagree with you, I think Cody Rhodes overrated जरूर है, लेकिन ओवर पुश्ड नहीं है वो। दोनों अलग अलग चीजें हैं ना। ओवर पुश्ड वो तब होते अगर वो roman reigns को रेसलमेनिया 39 में हरा देते, बट वो तो उन्होंने हराया नहीं। डब्ल्यू डब्ल्यू ने एकदम से उनके ऊपर इतना बड़ा डिसीजन लिया नहीं, यानी डब्ल्यू डब्ल्यू ने धीरे धीरे ही पुश दे रही है। बट हाँ जितना वो रेट होने चाहिए ऑडियंस में उससे थोड़ा ज्यादा ही रेटेड है, इसलिए वो थोड़े ओवर रेटेड है, लेकिन ओवर पुश्ड नहीं है मेरे अकॉर्डिंग। नेक्स्ट हॉट टेक यार कृपा प्रीत कौर की तरफ से, और इन्होंने कहा कि Dolph Ziggler should be in the mid card titles. Definitely यार, डेफिनेटली डॉल्फ जिगलर इतने अच्छे सुपरस्टार है, इतनी अच्छी सेलिंग करते हैं, इतनी अच्छी रेसलिंग करते हैं, इन रिंग वाइज माइक पे हर जगह बहुत अच्छे हैं, ठीक है। अब मुझे नहीं पता डब्ल्यू डब्ल्यू ने क्यों ही जॉबर बना के रखा हुआ है। अगर आप सोचते हो कि डॉल्फ जिगलर छोड़ क्यों नहीं रहे हैं डब्ल्यू डब्ल्यू को, तो सिंपल सी बात है कि उन्हें पैसे अच्छे मिलते हैं, ठीक है। बेशक उनकी बुकिंग अच्छी नहीं हो रही है, but money wise all okay. But हाँ यार जैसा कि आप कह रहे हो, I completely agree with you कि जरूरी नहीं डॉल्फ जिगलर को भाई टॉप कार्ड टाइटल में डाल दो, बट वो at least mid card title definitely deserve करते हैं। और इन्होंने कहा है कि बिग शो और एज को एक साथ जॉन सीना की तरह कोई लिफ्ट नहीं कर सकता। तो bro I partially agree with you. तो खैर जॉन सीना बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग सुपरस्टार है, काफी सारे सुपरस्टार्स ने खुद ही चीज बोली है कि भाई जॉन सीना से ज्यादा पावरफुल बंदा नहीं है कोई डब्ल्यू डब्ल्यू में। कुछ और सुपरस्टार्स भी हैं जो कि ये चीज पुल ऑफ कर सकते थे, लाइक ब्रॉक लेसनर, बस उसी रीजन की वजह से मैं पार्शियली अग्री किया, नहीं तो जॉन सीना तो जॉन सीना है भाई। Now next hot take है एमडीटीवी how things works की तरफ से, और ये कह रहे हैं कि roman reigns रेसलमेनिया 42 तक चैंपियन रहेंगे। भाई साहब ऐसे मत बोलो, यहाँ जनता ये पागल हो जाएगी। तो यार I disagree with you, क्योंकि मैं मान सकता हूँ कि वो रेसलमेनिया 40 में भी अपनी चैंपियनशिप रिटेन कर लें, बट 41 में तो हारेंगे ही हारेंगे यार। रेसलमेनिया 42 बहुत दूर है अभी, तो ये तो मतलब भूल ही जाओ ना। इससे नेक्स्ट यश की तरफ से, और ये कह रहे हैं कि roman reigns रेसलमेनिया 40 के बाद भी चैंपियन रहेंगे। तो यार I partially agree with you on this. इतना तो हमें पता है कि भाई कितना लंबा टाइटल रेन ऑलरेडी हो गया, रेसलमेनिया 40 में तो कम से कम एंड हो जाए। बट हाँ, एक चीज मेरे मन में है कि अभी भी wwe शायद सोच सकती है कि उनसे हल्क होगन का रिकॉर्ड ब्रेक करवाना है वो 1400 दिनों वाला, और 1500 डेज तक चैंपियन बनाना है roman reigns को। तो अगर वो wwe करना चाहती है तो कोई डाउट नहीं कि रेसलमेनिया 40 में भी चैंपियनशिप रिटेन कर लेंगे roman reigns. चलो इससे नेक्स्ट हॉट टेक है एज एडिट्स का, और ये कह रहे हैं कि एलए नाइट को ऑस्टिन थ्योरी को समर स्लैम में डिफीट कर देना चाहिए। एंड आई कंप्लीटली अग्री यार, ऑस्टिन थ्योरी अभी कर भी क्या रहे हैं, कुछ भी नहीं कर रहे हैं वो, इतना कुछ हाइप है भी नहीं उनकी, तो फायदा है क्या चैंपियन बना के। इससे अच्छा कि एलए नाइट इतना ओवर हो रहे हैं क्राउड में, बढ़िया लाइमलाइट मिल रही है, लोगों ने पसंद कर रहे हैं, तो दे दो चैंपियनशिप फिर wwe का भी फायदा, ऑडियंस भी खुश, और क्या चाहिए ना। इससे नेक्स्ट हॉट टेक है यार एम गेमिंग का, और इन्होंने कहा है कि रेसलमेनिया 29 का जो मेन इवेंट था वो best WrestleMania main event of decade था। तो लास्ट डेकेड में देखा जाए तो मैं आपको और भी गिनवा सकता हूँ यार, Daniel Bryan versus Batista versus Randy Orton का जो मैच था, roman reigns versus Brock Lesnar का रेसलमेनिया 31 वाला भी काफी अच्छा था। हमें मानता हूँ कि लास्ट डेकेड में रेसलमेनिया के काफी सारे बेकार मेन इवेंट्स रहे हैं, बट रेसलमेनिया 29 वाला बेस्ट था, ये थोड़ा आर्ग्यूएबल क्वेश्चन है, तो मैं आपसे डिसएग्री करूंगा इसमें। नाउ लास्ट हॉट टेक है यार जैच बेल की तरफ से, और इन्होंने कहा कि रेसलमेनिया 32 एक्चुअली अच्छी थी। Sir I partially agree with you, मुझे पता है कि काफी सारे बेकार मैचेस और बेकार स्टोरी लाइंस गई थी रेसलमेनिया 32 में, क्योंकि रीजन था ना यार काफी सारे सुपरस्टार्स इंजर्ड हो गए थे उस टाइम पे, फिर wwe को चक्कर पड़ गया था कि करें तो करें क्या। बट हाँ, जितनी बुराई यार करते हैं वैसे लोग रेसलमेनिया 32 की, मुझे भी लगता है कि उतनी बुरी भी नहीं थी। बाकी आप लोग भी बताना यार कमेंट करके। एंड हाँ, जो मैंने वीडियो देखने को बोला वो वीडियो देखना मत भूलना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, कमेंट सेक्शन में पिन कर दिया होगा। आपके लिए एक स्पेशल रिवॉर्ड वेट कर रहा है, तो जाओ और लपेट लो। बाकी फिर मिलेंगे हॉट टेक्स पार्ट 5 के साथ। Until that time, this is Jay signing out.